अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं principle number one, that is child reality. So आपको पता ही है कि ये मैंने किस आर्टिकल से लिया है, इसका रेफरेंस यहाँ दिया हुआ है, आप इस आर्टिकल को कैशअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Child Reality होती क्या है। Child Reality को समझने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम ये समझें कि बच्चों की डेवलपमेंट बड़ों की डेवलपमेंट से डिफ़र करती है। बच्चों की दुनिया बड़ों की दुनिया से डिफरेंट होती है। बच्चों के इमोशंस बड़ों के इमोशन से डिफरेंट होते हैं। बच्चों की लैंग्वेज डेवलपमेंट बड़ों की लैंग्वेज डेवलपमेंट से ऑब्वियसली डिफरेंट होती है। बच्चों की नेचर बड़ों की नेचर से बहुत डिफरेंट होती है। बच्चों की जो इमोशंस हैं, उनकी ख्वाहिशात हैं, उनके आइडियाज़ हैं, they are different from the adult ideas and views. So let's see कि हमारे पास यहाँ पे क्या चीज़ें मौजूद हैं। Child Reality होती क्या है? Child Reality के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप बच्चों को समझने की कोशिश करें कि वो क्या चीज़ें हैं जो उन्हें पसंद हैं, उनके इंटरेस्ट को ट्रिगर करती हैं, उनकी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करती हैं, वो क्या सोचते हैं, वो क्या चाहते हैं, उनको किन कामों में मज़ा आता है। जितना आप बच्चों को समझने की कोशिश करेंगे, जितना आप अंडरस्टैंड करेंगे उनकी रियलिटी को, उनकी नेचर को, उनके इंटरेस्ट को, उतनी अच्छी किताब लिखी जा सकती है और चूज़ की जा सकती है बच्चों के लिए, जिससे बच्चे अपना ज़बरदस्त किस्म का रिलेशनशिप बाइंड अप कर सकें। क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं बच्चों के अंदर जो उनकी रियलिटी को एक्चुअली डिफाइन करते हैं? आप यहाँ बहुत से वर्ड्स देख सकते हैं। क्यूरोसिटी, आप बच्चे बहुत क्यूरियस होते हैं। एक्सप्लोरेशन, बच्चे हर चीज़ को खोलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, एडवेंचर पे जाना चाहते हैं। उनकी इमेजिनेशन की एक ज़बरदस्त दुनिया होती है, वो बहुत एक्टिव होते हैं, डायनामिक होते हैं, सिंसेरिटी होती है, लव होते हैं, अफेक्शन होते हैं, सिंपल इमोशंस होते हैं, और वो एक्चुअली उन चीज़ों के साथ खेलना चाहते हैं जो कि एग्जिस्ट नहीं करती, आ, और कुछ फिक्शनल किस्म की चीज़ें होती हैं। और क्या चीज़ें हो सकती हैं हमारे पास? कैरेक्टरिस्टिक क्या होती हैं Child Reality के? बच्चों की रियलिटी में से एक बहुत अहम रियलिटी ये है कि बच्चों को जो चीज़ ट्रिगर करती है that is love and confidence and faith. उनको आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आप पे फेथ होना चाहिए। इसी तरह वो कैरेक्टर के थ्रू फेथ और कॉन्फिडेंस डेवलप करते हैं। वो रिकग्नाइज करते हैं, वो जानना चाहते हैं कि आप कौन लोग हैं, इस कहानी के अंदर कौन से कैरेक्टर्स हैं और कैसे वो केयर करते हैं, कैसे वो एक्सेप्ट करते हैं एक दूसरे को। आप बच्चे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं, वो अपने काम खुद करना चाहते हैं, वो नए नए एक्सपीरियंसेस करना चाहते हैं, what else they want to do, और वो ऑटोनॉमी और रिस्पॉन्सिबिलिटी चाहते हैं। ये तो आप जानते ही होंगे कि छोटे बच्चे अपना हर काम खुद करना चाहते हैं और ये उनकी नेचर का हिस्सा है, हम इसे उससे अलग नहीं कर सकते।
और बच्चे किस चीज़ से अट्रैक्ट होते हैं? और बच्चे अट्रैक्ट होते हैं unexpected, distinct, new, unusual, eye catching, interesting चीज़ों से जो एंटरटेनिंग हो, ज़बरदस्त हो, मज़ेदार हो, जो उन्होंने पहले कभी ना देखी हो। और हो सकता है वो फ़नी हो, इंटरेस्टिंग हो और थोड़ी सी वियर्ड भी हो, तो उनके इंटरेस्ट को और ट्रिगर करती हैं। चिल्ड्रन का पर्सपेक्टिव कैसे हम रिफ्लेक्ट करते हैं? आ, जब हमारे पास ऐसे विजुअल्स होते हैं, ऐसी कहानी और कॉन्सेप्ट होते हैं जो कॉन्क्रीट आइडियाज़ के ऊपर बेस हों, जिसके अंदर इमेजिनेशन जो है वो शामिल हो और जिसके अंदर हमारा सब्जेक्ट क्राइटेरिया जो है वो ऐसा हो जो बच्चों की नेचर को बिल्कुल ट्रिगर करता हो और उनके मुताबिक हो। बच्चों को हम सिंपल फैक्ट्स एंड फिगर्स जो हैं वो क्लियरली बता सकते हैं, ऐसे फैक्ट्स एंड फिगर जो बहुत कॉम्प्लेक्स ना हो और उनको समझना मुश्किल ना हो। बच्चों की लिंग्विस्टिक और कॉग्निटिव कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करने के लिए ज़रूरी होता है कि हम उसे ऐसी बुक दें जो उसकी एज के मुताबिक हो और उसकी रियलिटी को बताती हो और ऐसी उसके अंदर विजुअल्स हों, कॉन्टेक्स्ट हो और इस किस्म की हमारे पास वोकैबुलरी हो जो बच्चे उस उम्र के जिनके लिए वो किताब लिखी गई है उसे समझ सकते हो और इंटरेस्ट से पढ़ सकते हो और उनकी लैंग्वेज उसके साथ डेवलप हो रही हो। Now we need to read out this important and last slide. And what is written over here? When we know about a child reality, the formal contextual didactical attribute of the books uh, can be organized according to the children age. क्यों? ये जो आपने इसमें इंटरेस्टिंग वर्ड पढ़े हैं ना, आ, जिसको हम कह रहे हैं कि कंटेक्चुअल रियलिटी क्या है, डायडेक्टिकल रियलिटी क्या है और हमारी डिज़ाइन रियलिटी क्या है, इसको हम आगे पढ़ने जा रहे हैं और देखने जा रहे हैं कि जब हम इस प्रिंसिपल को मज़ीद किताबों में देखेंगे तो ये क्या वर्ड्स हैं, इनको हम कैसे देखेंगे और हमें कौन से डिफाइंड पैरामीटर्स चाहिए जिसके थ्रू हम Child Reality को चेक कर सकें कि ये बच्चों की नेचर के मुताबिक और बच्चों की रियलिटी के मुताबिक है या नहीं है। For the next slide, best of luck.